नमस्कार मैंना आजमिन खान आप देख रहे हैं SPN 9 News जिस तरीके से बीजेपी ने सियासी खेल खेला है SPN 9 जटका दिया है बीजेपी ने और जिस तरीके से यह सियासी खेल और यह रणूसी सामने आई है उलच फेर देखने को मिला है उसपर कई पाठी के कई नेता उने कई बड़ी बड़ी बात बोली है कोई बीजेपी की सपोर्ट में बोल रहा है तो कोई सिफसेंआ की सपोर्ट में बोल रहा है कोई एंसी पी को धोके बास बोल रहा है जहां स्रिव सेना खुष थी कि अब तो हम महारास्ट में तै हैं हमें कोई महारास्ट से हटा नहीं सकता हमारी सरकार बनकर ही रहेगी हमारा गटबंधन तै हो चुका है हम भवमत भी साबित कर देंगे हम अपनी गटबंधन को लेकर भी तैयार है तीनों पाटी मान चुकी है हो चुका था लेकिन सनिवार सुभाज जो खेल खेला है बीजेपी ने जो सीम पद की शपतली है देवेंद्र फंडवीस ने यह सब उन सभी पाटियों को चौका दिया है जो यह दावा कर रही थी कि महारास्ट में अब उन्हें कोई हटा नहीं सकता है जो यह यहां तक बोलत सकती है उसी बीजेपी ने उन सभी पाटियों को मूतोड जवाब दिया है लेकिन आपको पता दे कुछ पाटिया कुछ नेता सिर्फ सैना की सपोर्ट में भी उत्रे हैं उन्होंने कहा कि जो आपके साथ हुआ वो गलत हुआ है आपको सड़क पर उतरना चाहिए उसी में से एक कॉंग्रिस के वरिष्ट नेता है दिगविजे सिंग उन्होंने भी सिर्फ सैना का साथ दिया है और कहा है कि तीनों पाटियों के साथ धोका हुआ है वो यह कहते हुए नजर आ रहे हैं अगर आप तीनों पाटियों के साथ धोका हुआ है तो आप सड़क पर उतर जाई यह और अपने अस्तित्व के लिए अपने हक की लड़ाई लड़िये को कहते हुए नजर आ रहे हैं कि अगर सिर्फ सेना उद्धवठा की सड़क पर उतर कर अपने अस्तित्व को रखने के लिए बात बोलते हैं तो कॉंग्रेस उनका बरपूर साध्य देगी दिग्विजे स सबसे बड़ी बात है सबसे बड़ा दोका है सिर्फ सैना के लिए उद्दव ठाकरे के लिए ठाकरे परिवार के लिए जो उनके साथ खेला गया है वो साथ तोर पर यह कहते वे नजर आ रहे हैं कि आप जंता के दिलों में बसे हुए हैं जंता आपको पसंद करती है तो क्यूं नहीं आप अपने हक की लड़ाए लड़ते क्यूं नहीं सडकों पर उतरते क्यूं अपने स्थित्व के लिए सामने आते कि सरकार तो महराष्ट में सिफसेना की बननी चाहिए वह कहते वे नजर आ रहे हैं कि सविधान का मजाग बना है लेकिन कॉंग्रेस आपका भरपूर साथ देगी अगर आप तयार हैं तो हम खुद आपका साथ देने के लिए तयार हैं उनके साथ भी धोका हुआ है जिस तरीके से कॉंग्रेस तयार हो चुकी थी सिफसेना के साथ गडबंधन करने के लिए अध्यक सोनिया गांधी भी पहले हामी नहीं भर रही थी उसके बाद उन्होंने भी हामी भर दी थी उसी को देखते हुए कही ना कहीं इन दोनों पाटियों को तो जहटका लगा है क्योंकि ncp अजित पवार ने तो Wednesday के साथ हाथ मिला लिया तो कहीं ना कहीं करद पवार भी इसमें शामिल हो सकते हैं लेकिन आपको बता देए कि ncp जिस तरीके से जहटका दिया है उन्होंने करनेता हो सब यहीं कहते हुए नजर आ रहे हैं तीनों पार्टियों के साथ धोका हुआ नहीं था नियुक। अब ये देखना काफी दिल्चस्प होगा कि क्या बीजे पीभवम साबित कर पाएगी या फिर से ये सियासी रणीती ये चाल बदलती हुई देखी जाएगी महरास्थ में महाँल बदलता हुआ देखा जाएगा अभी देखना काफी दिल्चसप होने वाला है मुझे दीजे इजाजत बाकी ऐसी तमाम खबरों के लिए बने रही एस्पीन नाइन न्यूस के साथ कि अधि कि अधि